हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन मैथ्स का चैप्टर नंबर टू, उसकी एक्सरसाइज 2.4, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है फाइंड। और आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बीच में जो है ना ये जो साइन लगे हुए हैं ये सब हमारे डिवाइड किए हैं। जैसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में सिखाया था कि हम किस तरीके से fraction में जो है डिवाइड करते हैं, तो साथ साथ में मैं आपको समझाऊँगी और साथ साथ में हम इसको जो है वो सॉल्व करते हैं। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो फर्स्ट है हमारा ट्वेल्व, यहाँ पे क्या है डिवाइड और उसके बाद थ्री अपॉन फोर। तो जब भी हम fraction के अंदर हमें डिवाइड का साइन दिया होता तो हम करते तो क्या है मल्टीप्लाई ही करते हैं। तो जो हमारी राइट हैंड साइड पे जो भी हमारा fraction होता है वो हमेशा रेसिप्रोकल हो जाता है, यानी कि जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमिनेटर बन जाता है, जो न्यूमिनेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाता है। थ्री अपॉन फोर का फोर अपॉन थ्री हो जाएगा। अब हम इसको जो है हमारे साइन चेंज हो जाएँगे, डिवाइड से मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा। अब हम इसको जो है क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन जो कटता है हम उसको काट देंगे। जैसे थ्री वन जा थ्री और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो क्या हो गया फोर फोर जा सिक्सटीन आ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे देखो फोर्टीन, फिर डिवाइड है फाइव अपॉन सिक्स, तो ये फाइव अपॉन सिक्स का सिक्स अपॉन फाइव बन जाएगा। और फोर्टीन सिक्स का क्या होता है एटी फोर अपॉन में फाइव। ठीक है, ये हमारा कट नहीं सकता इसलिए हम इसको कट नहीं करेंगे। सिर्फ उन्होंने हमें फाइंड करने के लिए बोला है, तो मतलब हमें सिर्फ इसके अंदर डिवाइड करना है, हमें कोई इसको मिक्स fraction में नहीं लिखना। ठीक है, इसका थर्ड वाला देखो एट, फिर divide, divided by seven upon three, तो थ्री अपॉन सेवन हो जाएगा इसका। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर अपॉन में सेवन, क्योंकि जो कट सकता है उसको हम पहले कट कर देंगे, जो नहीं कट हो सकता उसको हम वैसे ही मल्टीप्लाई करके लिख देंगे। एट अपॉन थ्री का यहाँ पे थ्री अपॉन एट हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे कट जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो थ्री अपॉन टू आ गया। ठीक है, अब इसका फाइव देखो, थ्री फिर divide two is to three, one upon three मतलब थ्री को टू से मल्टीप्लाई वन प्लस कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन, सेवन अपॉन में थ्री। तो यहाँ पे देखो हमारा जो है क्या हो जाएगा, सेवन अपॉन थ्री का हो जाएगा थ्री अपॉन में सेवन, थ्री थ्री जा नाइन अपॉन में सेवन। ठीक है, अब फाइव डिवाइड फिर three is to four upon में सेवन, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में हम फोर प्लस करेंगे, ट्वेंटी फाइव अपॉन में सेवन हो जाएगा। ट्वेंटी, आप देखो ये ट्वेंटी फाइव अपॉन में सेवन का क्या हो जाएगा, seven upon twenty five, reciprocal होता जा रहा है हर एक के अंदर। अब यहाँ पे हमारा कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो सेवन अपॉन में फाइव आ जाएगा। अब हम इसका क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है find the reciprocal of each of the following fraction. अब हमें हमें कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल है, सबके अंदर जो है ना हमें रेसिप्रोकल करना है। ठीक है, डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर, न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर करना। उसके बाद क्या है, classify the reciprocal as a proper fraction, improper fraction and whole fraction. हमें बताना है कि ये कौन सा प्रॉपर है, कौन सा इम्प्रॉपर है, कौन सा होल fraction है। ठीक है, तो पहले हमने थ्री अपॉन सेवन का जब सेवन अपॉन थ्री किया तो ये हमारा इम्प्रॉपर fraction हो गया। इम्प्रॉपर fraction में क्या होता है, न्यूमिनेटर हमेशा बड़ा होता है डिनोमिनेटर से, तो इसलिए हमारा इम्प्रॉपर fraction हो गया। फाइव अपॉन एट का हो जाएगा एट अपॉन फाइव, यहाँ पे भी हमारा न्यूमिनेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से, इसलिए ये भी हमारा इम्प्रॉपर fraction हो गया। अब नाइन अपॉन सेवन का हो जाएगा सेवन अपॉन में नाइन। अब यहाँ पे क्या हमारा डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमिनेटर से, इसलिए हमारा प्रॉपर fraction है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिक्स अपॉन में फाइव। सिक्स अपॉन में फाइव का क्या हो जाएगा? फाइव अपॉन में सिक्स। यहाँ पे भी हमारा डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमिनेटर से, इसलिए भी ये भी हमारा प्रॉपर fraction हो गया। ट्वेल्व अपॉन सेवन का हो जाएगा सेवन अपॉन में ट्वेल्व, तो ये भी हमारा प्रॉपर fraction है क्योंकि इसमें भी डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमिनेटर से। रेसिप्रोकल अब है वन अपॉन एट। अब वन अपॉन एट का हमारा हो जाएगा, देखो वन अपॉन एट को जब रेसिप्रोकल करेंगे तो एट हो जाएगा वो, तो ये क्या हो गया हमारा होल नंबर आ गया, एट आ गया ना, तो एट क्या है हमारा होल नंबर है, fraction में तो नहीं है ये, वन अपॉन एट का क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, तो ये हमारा होल नंबर हो गया। ऐसे ही यहाँ पे वन अपॉन इलेवन को जब हम रेसिप्रोकल करते हैं तो वन अपॉन इलेवन का जब हो जाएगा इलेवन, तो ये भी हमारा क्या हो गया होल नंबर हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में भी हमें यही बोला गया टू पॉइंट फोर की जो हमारी एक्सरसाइज है हमें इसमें भी फाइंड करना है, जैसे क्वेश्चन नंबर वन में हमें फाइंड करना था ना, वैसे उसमें क्या था हम होल नंबर से जो है हम डिवाइड कर रहे थे किसको, fraction को। अब यहाँ पे fraction जो है डिवाइड हो रहा है वो होल नंबर से हो रहा है, ठीक है। तो seven upon three divided by two, तो यहाँ पे भी क्या होगा हमारा जो सेवन अपॉन थ्री है, देखो टू के नीचे कुछ भी नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा इसको fraction जो है वो इसको नीचे वन लगाना पड़ेगा, तो ये हमारा हो गया टू अपॉन में वन, तो इसका जो हमारा रेसिप्रोकल हो जाएगा वो वन अपॉन टू हो गया। अब वन अपॉन थ्री, अब हम इसका साइन चेंज हो गए, मल्टीप्लाई कर दो सेवन, या फिर पहले इसमें देख सकते हैं कट सकता है, कोई भी नहीं कर सकता, सेवन वन जा सेवन और थ्री टू जा सिक्स आ जाएगा। ऐसी four upon nine divided by five, इसके नीचे भी हम फाइव के नीचे वन लगा देंगे, फाइव अपॉन वन का वन अपॉन फाइव हो जाएगा, फोर को वन से किया, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव आ गया, ठीक है। इसका थर्ड देखो, six upon thirteen divided by seven, seven के नीचे भी हमारा क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, तो ये वन अपॉन सेवन हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएँगे, मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स और थर्टीन सेवन जा नाइनटी वन। ऐसे यहाँ पे हम करेंगे, देखो इसको हमने क्या करना है, ये मिक्स fraction में पहले इसको चेंज कर लेंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व और वन, थर्टीन अपॉन में थ्री और डिवाइडेड बाय थ्री, इसके नीचे भी वन आ जाएगा, तो ये भी हमारा वन अपॉन में थ्री हो जाएगा, thirteen upon three into one upon में थ्री, थर्टीन को वन से डिवाइड किया, थ्री थ्री जा नाइन, क्योंकि अभी तक हमारा कोई भी कट नहीं रहा ना, तो इसलिए इसको हम इसी तरीके से करेंगे। ये हो गया हमारा question number three. Question number four में देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया find two upon five divided by one upon five. अब हमें fraction को fraction से क्या करना है, डिवाइड करना है। पहले हम क्या कर रहे थे, होल नंबर को fraction से डिवाइड किया, फिर हमने रेसिप्रोकल किया, फिर हमने क्या किया, fraction को होल नंबर से जो है डिवाइड किया। अब हम fraction को fraction से ही डिवाइड करेंगे, सेम उसी तरीके से हमने करना है रेसिप्रोकल करके। राइट हैंड साइड वाला जो हमारा fraction होता है ना, वो हमेशा हमारा रेसिप्रोकल हो जाता है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा फाइव और सिक्स जो है वो भी रह गया है, तो पहले हम इसको कर लेते हैं, ठीक है। तो इसमें है हमारा फिफ्थ है हमारा ये थ्री टू जा सिक्स सिक्स में वन प्लस करेंगे सेवन अपॉन में टू डिवाइडेड बाय फोर तो यहाँ पे इसके नीचे वन लगाएँगे। सेवन अपॉन में टू इंटू वन अपॉन में फोर हो जाएगा फोर अपॉन वन का one upon four, seven one जा सेवन, फोर टू जा एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट में थ्री प्लस करेंगे थर्टी वन अपॉन में सेवन, इसके नीचे वन लगाएँगे, सेवन अपॉन वन का हो जाएगा वन अपॉन सेवन, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे सेवन सेवन जा forty nine, thirty one one जा थर्टी वन। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या करना है, क्वेश्चन नंबर फोर में हमें जो है इसको, जो हम इसको डिवाइड करेंगे, अब हम करेंगे fraction को fraction से डिवाइड करेंगे। तो two upon five divided by one upon two, ठीक है, टू अपॉन फाइव, अब वन अपॉन टू का क्या होगा, टू हो जाएगा, होल नंबर बन जाएगा ये, वन अपॉन टू का टू हो जाएगा, टू टू जा फोर और फोर फाइव हमारा नीचे आ जाएगा, फोर अपॉन में फाइव हो जाएगा। Four upon nine divided by two upon three, तो टू अपॉन थ्री का क्या हो जाएगा, देखो फोर अपॉन नाइन मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री अपॉन में टू, ठीक है, क्योंकि ये रेसिप्रोकल हो गया। अभी देखो कोई कर सकता है, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, क्या बचा हमारा टू अपॉन में थ्री बचा। ठीक है, इसका नेक्स्ट देखते हैं थर्ड, इसमें भी हम रेसिप्रोकल करेंगे, एट अपॉन सेवन का रेसिप्रोकल होके सेवन अपॉन एट हो जाएगा, सेवन से सेवन कट हो जाएगा, क्या बचेगा थ्री अपॉन में eight. Two is to one upon three divided by three upon five, पहले इसको चेंज कर लेंगे, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स पे वन प्लस करेंगे सेवन अपॉन थ्री और divided by three upon five, इसका हो जाएगा मल्टीप्लाई फाइव अपॉन में थ्री, रेसिप्रोकल हो गया, थ्री से थ्री हमारा यहाँ पे नीचे आ गया डिनोमिनेटर, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थ्री थ्री जा नाइन। ठीक है, सेवंथ है इसका थ्री टू जा six one seven, seven upon two हो गया, एट अपॉन थ्री का क्या बन जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा three upon eight, seven three जा ट्वेंटी वन और एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा कटेगा नहीं। ऐसे ही हमारा इसका सिक्स्थ होगा, टू अपॉन फाइव का ये है one is to one upon two, तो टू वन जा टू, टू में वन प्लस करेंगे तो थ्री अपॉन टू हो गया, थ्री अपॉन टू का रेसिप्रोकल होके टू अपॉन थ्री हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएँगे, डिवाइड जो है मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, टू टू जा फोर और फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा। सेवेंथ है इसका फाइव थ्री जा फिफ्टीन और one, sixteen upon five, three one जा थ्री, थ्री और टू, फाइव अपॉन में थ्री, रेसिप्रोकल हो जाएगा, डिवाइड जो है मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, फाइव अपॉन थ्री का थ्री अपॉन फाइव हो जाएगा, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा। इसके बाद इसका लास्ट वाला जो देखते हैं अब हम, two is to one upon five divided by one is to one upon five, five two जा टेन और one, <clears throat> eleven upon five, five one जा फाइव और वन, सिक्स अपॉन में फाइव। यहाँ पे हमारा सिक्स अपॉन फाइव का क्या हो जाएगा, five upon six, divide multiply में चेंज हो जाएगा, अब फाइव से फाइव कट जाएगा, इलेवन अपॉन सिक्स जो है वो हमारा इसका आंसर आएगा। तो यहाँ पे हमारी जो एक्सरसाइज है टू पॉइंट फोर वो हमारी कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.